इन दिनों बागेश्वर धाम के पीठा धीश्वर पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री चर्चा में हैं लोगों के लिए ये आश्चरे की बात रही कि रातो रात एक युवा संत या युवा कथावाचक इतना मशूर कैसे हो गया अब वो फिर से सुर्खियों में हैं लेकिन इस बार माजरा थोड़ा अलग हैं ये मामला उनकी शादी की खबर से जुड़ा है दरसल सोशल मीडिया पर लोग कयास लगा रहे हैं कि पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री मशूर मोटिवेशनल स्पीकर और कथावाचक जया किशोरी के साथ शादी के बंधन में बंद सकते हैं लेकिन इस बात में कितनी सचाई है इसका सच हम आपको बताएंगे एक निजी मीडिया संस्थान को दिये इंटर्व्यू में धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री ने इस मामले पर बात करते हुए इसके पीछे का सच बताया है आईए जानते हैं क्या बागेश्वर महाराज की जया किशोरी से शादी होने जा रही है वैसे तो कई बार पंडित धिरेंद्र कृष्ण शास्त्री से उनकी शादी के बारे में सवाल जवाब किया जा चुका है लेकिन अब उन्होंने इस पर खुल कर अपने दिल की बात रखी है उन्होंने जया किशोरी के साथ अपनी शादी की अववा को सिरे से खारिच करते हुए पूर्ण विराम लगा दिया है जया किशोरी के साथ शादी की अववाओं पर बात करते हुए बागेश्वर धाम की पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री ने कहा ये गलत और मिथ्या है हमारा ऐसा कोई भाव नहीं है आपको बता दें कि धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री अपने दिव्य दर्बार को लेकर अक्सर सुर्खियों में रहते हैं उन्हें मानने वालों की संख्या लाखों में बताई जाती है अब जया किशोरी के साथ उनकी शादी की खबर अववा बनकर कई लोगों के कानों तक पहुँच चुकी है आला कि धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री का कहना है इस अववा से हम बहुत आक्रोशित हुए थे हमने एक लिखित बयान भी जारी किया था इस बयान में उन्होंने आक्शन लेनी की बात की थी उन्होंने कहा जब नाम होता है तो बदनामी तो पीछे जुड़ी जाती है आपको बता दे कि पंडित धीरेंद्र महस 26 वर्ष की उमर में काफी मशूर हो गए है और दुनिया भर में उनकी चर्चा होने लगी है उन्हें मानने वाले लोग उन्हें बाबा कहते हैं लेकिन धीरेंद्र शास्त्री ने खुद को बाबा ना बताते हुए कहा था कि वे धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री है उन्होंने ये भी बताया था कि वे 10 साल की उम्र से ही लगातार तपस्या और हवन करते आ रहे हैं साथ ही उन्होंने इस बात की जानकारी भी दी थी कि वे तीसरी पीडी के हैं और बागेश्वर धाम की सेवा कर रहे हैं अब ये तो साफ हो चुका है कि पंडित धीरेंदर कृष्ण शास्त्री और जया किशोरी की शादी की बाद महज अव्वा है आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें